वीओ वाइफाई जियो एन एर्टेल ने लॉंच कर दिया है सारे इंडिया पे तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप वाइफाई नेटवार के थुरू कैसे जियो से एर्टेल पे कल कर सकते हो अगर आपके घर में नेटवार का प्रॉब्लम है तो आप इसली वाइफाई नेटवार के थुरु कल कर सकतो तो यहाँ पे देखिए एक हे मेरे पास आइफॉन और दूसरा है आउन प्लास 70 तो आइफॉन पे जियो का सिम है और आउन प्लास 70 पे एर्टेल का सिम है तो व्यो वाइफाई यहाँ पे अक्टिवेट नहीं है अभी मैं सेटिंग पे जाके व्यो वाइफाई सर्विस एक्टिव कर देता हूँ तो यहाँ पे देखिए वाइफाई का सिम्बल उपर आ रहा है लेकिन जो व्यो वाइफाई का साइन है वो नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको setting पे जाना होगा then आप इसको on कर सकते हूँ तो आभी मैं आपको करके दिखा देता हूँ तो देखिए यहाँ पे मैंने setting पे जाके on कर दिया है setting पे जाने का बाद mobile data then निचे आपको दिख जाएगा wifi calling तो इसको on करना है अगर आप इसको आप कर दोगे तो यहाँ पे जो wifi का option है बो चला जाएगा तो यहाँ पे दिखिए on करने से जियो उसके पास में एक wifi लिखा आ रहा है तो आप easily wifi calling कर सकते हूँ तो यहाँ पे मेरे पास जो आइफोन है और दूसरे में airtel का sim है तो यहाँ पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ अभी जो airtel का sim जिस mobile पे है on plus 70 इसमें सिर्फ 2G network है तो यहाँ पे देख लिजिए इसमे airtel लिखा है तो आभी मैं wifi पे connect कर देता हूँ और इसके setting पे मैंने already सब कुछ setup कर लिया है तो देखिए wifi connect करने के बाद यहाँ पे आ चुका है view wifi तो यह मेरा phone के camera में detect नहीं हो रहा है ठीक से तो यहाँ पे आप देख सकतो और यहाँ पे मैंने call कर दिया है और यहाँ पे wifi network के through call जा रहा है आप देख सकतो मैंने call रिसीब भी कर लिया तो मेरे घर पे network का बहुत ज़्यादा problem था तो आप ही easily call हो सकता है अगर आपके घर में problem है तो आप easily wifi network के through call कर सकतो मतलब किसी भी wifi network के through आप easily call कर सकतो थोड़ा सा अगर speed है तो ही चल जाएगा तो ये बहुत ही बड़ी आ facility है तो आपने देख लिया इसको कैसे करना है अगर आपके phone में नहीं हो रहा है तो आपके handset support नहीं करता है क्योंकि बहुत सारे handset पे आभी तक support नहीं आया है तो आप सबसे पहले check कर लिजिए आपके handset support है या नहीं तो अगर आपको कुछ भी problem हो रहा है तो आप इस वीडियो के नीचे comment में बाता सकतो मैं आपकी सारे question का answer दूँगा आप चाहो तो मेरे facebook page Info6 पे भी contact कर सकतो वहाँ पे किसी भी तरह का अगर help चाहिए आपको तो मैं आपको help करूँगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्दबाद इस तरह का और फी वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल Info6 को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को जोरू like and share कीजिए